हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैंने बताया था आपसे कि हम जितने भी लेखक हैं उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानकारी जानेंगे उनके बारे में। तो चलिए आज हम देखते हैं क्या है परिचय एक दृष्टि में। इसमें जो आपके लेखक हैं उनका क्या नाम है, जयप्रकाश भारती। और इनके पिताजी का क्या नाम था, श्री रघुनाथ सहाय। फिर आता है, अब देखिए परिचय एक दृष्टि में हमने दो से तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं। रसखान का अपलोड कर चुका है, ठीक है, और सूरदास का। तो दो वीडियो मैंने अपलोड कर दी, ये तीसरा वीडियो है। और ऐसे बहुत सारे वीडियो भी अपलोड होंगे जिससे आपको थोड़ा बहुत जानकारी होता रहेगा। तो देखिए नाम, आज के जो लेखक है उनका क्या नाम है, जयप्रकाश भारती। और इनके जो पिताजी का नाम था उनका नाम था श्री रघुनाथ सहाय। क्या नाम था, श्री रघुनाथ सहाय। इसके बाद इनका जो जन्म हुआ था, इनका जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, दो जनवरी 1936 को। कब हुआ था, दो जनवरी 1936 को। फिर हम आते हैं इनका जन्म स्थान कहाँ पे, यानी कि ये पैदा कहाँ पे हुए थे, तो ये हुए थे मेरठ में। तो मेरठ आपका दिल्ली के पास में है, ठीक है। और कहाँ पे पड़ता है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है। अब इनकी शिक्षा क्या थी, तो इन्होंने क्या किया था, तो इन्होंने किया था बीएससी, ठीक है, बैचलर ऑफ साइंस की इन्होंने क्या किया था, शिक्षा प्रदान, शिक्षा ली थी। उसके बाद हम आते हैं संपादन, ये किस किस चीज़ों का संपादन करते थे, तो साप्ताहिक हिंदुस्तान। अब क्वेश्चन देखिए पेपर में कैसे पूछा जाता है कि साप्ताहिक हिंदुस्तान का संपादन किसके द्वारा किया जाता था, तो ये किया जाता था, कौन है ये, जयप्रकाश भारती। उसके बाद है नंदन पत्रिका। तो नंदन पत्रिका किसने शुरू की थी या इसके संपादक कौन थे, संपादन किसके द्वारा किया जाता था, तो ये किया जाता था जयप्रकाश भारती। किसके, जयप्रकाश भारती। आप देखिए लेखन विधा, यानी कि ये किस तरीके से लेखन में करते थे, जैसे कि पत्रिका। अच्छा, ये जो नंदन है ये आपकी बाल पत्रिका है, यानी कि क्या बच्चों के लिए, ठीक है। आप देखेंगे तो वो कार्टून टाइप के इसमें कहानियाँ होती हैं और बहुत सारी बहुत अच्छी किताब होती है बच्चों के पढ़ने के लिए। लेखन विधा, अब लेखन विधा इनकी कैसे की, पत्रिका, पुस्तक तथा बाल साहित्य। क्या क्या किए, पत्रिका भी लिखते थे, पुस्तक भी लिखते थे और बाल साहित्य के बारे में लिखते थे, जैसा कि आपने जैसा कि आपने ऊपर देखा क्या था, नंदन। क्या था, नंदन। अब आता है भाषा शैली। तो इनकी भाषा शैली कैसी थी इसके बारे में हम जानेंगे, जैसे कि सरल एवं सहज, यानी कि आसान और अच्छे तरीके से, वर्णात्मक और चित्रात्मक एवं भावात्मक। अब देखिए जो बाल साहित्य होते हैं मैक्सिमम चित्रात्मक होते हैं और भावात्मक होते हैं। अब चलिए आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, जो आज का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
और ये चीज़ें हमारे पेपर में पूछी जाती हैं, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप इसे कहीं पे इनका नाम लिख के जयप्रकाश भारती की प्रमुख रचनाएँ वो लिख लीजिए, क्योंकि मैंने आपसे बार बार बताया कि पेपर में आपकी प्रमुख रचनाएँ आपसे पूछी जाती हैं आपके पेपर में। तो चलिए शुरू करते हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं क्या थी? हमारे गौरव के अतीत, सॉरी सॉरी हमारे गौरव के प्रतीक। कौन सी इनकी रचना है? हमारे गौरव के प्रतीक। आदिम युग से अणुयुग तक, आदिम युग से अणुयुग तक सरदार भगत सिंह किसने लिखा है? जयप्रकाश भारती ने। लोकमान्य तिलक इनकी रचना है, लिखी किसने लिखी है? जयप्रकाश भारती ने। अब देखिए मैं बार बार नाम इसलिए ले रहा हूँ जयप्रकाश भारती का जिससे आपको याद हो जाए। अब है बर्फ की गुड़िया, तो बर्फ की गुड़िया किसने लिखी है? जयप्रकाश भारती ने। दुनिया रंग बिरंगी ये किसने लिखी है? तो ये भी लिखी है जयप्रकाश भारती ने। अब देखिए इनका निधन कब हुआ है, ठीक है, तो इनका निधन हुआ पाँच फरवरी सन 2005 को। कब हुआ? पाँच फरवरी सन 2005 को। अब साहित्य में इनका स्थान क्या है? तो साहित्य में इनका स्थान है जयप्रकाश भारती हिंदी साहित्य के जगत में बाल साहित्य व वैज्ञानिक लेखों के लिए बहुत ही प्रसिद्ध थे। तो अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि बाल साहित्य के जगत में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कौन थे, तो ये थे जयप्रकाश भारती। कौन थे? जयप्रकाश भारती। और वैज्ञानिक लेखों के बारे में ये लिखा करते थे। तो ये तो हो गया दोस्त, लेकिन एक बार हम क्या करेंगे, इसे जल्दी से रिपीट कर लेंगे जिससे आपको याद करने में आसानी हो। देखिए, नाम जयप्रकाश भारती, पिताजी का नाम श्री रघुनाथ सहाय, और इनका जन्म कब हुआ था? 2 जनवरी 1936 ईस्वी को। और इनका जन्म स्थान कहाँ पे था? उत्तर प्रदेश के मेरठ नगर में। शिक्षा इनकी क्या थी? बीएससी। और संपादन यानी कि किन किन पत्रिकाओं का संपादन करते थे, संपादक रह चुके थे। तो ये थी साप्ताहिक हिंदुस्तान और नंदन पत्रिका, जो एक बाल पत्रिका है। चलिए, लेखन विधा इनकी क्या थी? पत्रिका एवं पुस्तक तथा बाल साहित्य। भाषा शैली, इनकी भाषा शैली कैसी थी? सरल एवं सहज, वर्णात्मक, चित्रात्मक एवं भावात्मक। अब आते हैं इनकी प्रमुख रचना पे। हमारे गौरव के प्रतीक, आदिम युग से अणुयुग तक, सरदार भगत सिंह, लोकमान्य तिलक, बर्फ की गुड़िया, दुनिया रंग बिरंगी। और इनका निधन कब हुआ? पाँच फरवरी सन 2005 को। साहित्य में इनका स्थान क्या है? जयप्रकाश भारती हिंदी साहित्य के जगत में बाल साहित्य व वैज्ञानिक लेखों के लिए प्रसिद्ध थे। तो दोस्त ये तो हो गया हमारे आज के वीडियो। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। एंड फाइनली वीडियो देखने के thanks for watching Sudhir tutorial.